Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quick IAS आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार वर्ल्ड Mapping क्लास कराई जा रही है। आज हम लोग एशिया महाद्वीप की नदियों के बारे में करेंगे। इससे पहले हमने अफ्रीका की, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका की और यूरोप की नदियों को हमने करा दिया है। आज हम लोग एशिया की प्रमुख नदियों को करेंगे और नदियों से जुड़े हुए क्वेश्चन सभी एग्जामों में पूछे जाते हैं, इसलिए इसको बिल्कुल माइंड Mapping के थ्रू हम बताने जा रहे हैं। इसको अच्छे से देखिएगा और Mapping के थ्रू हम आपको बताएंगे तो आपको जल्दी याद हो जाएगा। और नदियों से जुड़े हुए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो महाद्वीपों के अनुसार जब हम नदी को देखेंगे तो हमारे क्वेश्चन सही हो जाएंगे। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं। नदी पहली है आपका इरावदी नदी। इरावदी नदी याद रखना तिब्बत के पठार से निकलती है और ये जो है म्यांमार में बहते हुए और जा करके ये बे ऑफ बंगाल में और इरावदी की खाड़ी में ये जा करके यहाँ पर गिरती है। तो इरावदी नदी को याद रखना म्यांमार की गंगा कहते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है और इसकी घाटी में चावल की खेती बहुत ज़्यादा की जाती है। इरावदी नदी के बारे में हम लोग यहाँ पहले पढ़ लेते हैं। लिखा है कि यह मध्यवर्ती म्यांमार में प्रवाहित होने वाली एक नदी जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, इसकी उत्पत्ति मालिया जो है नमाई नदियों के संगम से होता है। तो याद रखना जो इरावदी नदी है यह कहाँ से निकलती है, तो इरावदी नदी तिब्बत के पठार से निकलती है और ये जाकर के आपका बे ऑफ बंगाल में गिरती है। तो बे ऑफ बंगाल में जो है ये गिरने वाली प्रमुख नदी मानी जाती है। म्यांमार की पूर्व राजधानी रंगून के पास यह एक डेल्टा बनाती है और चिनबिद इसकी मुख्य सहायक नदी है। तो चिनबिद इसकी मुख्य सहायक नदी है जो मांडले से छियानवे किलोमीटर दक्षिण पश्चिम इरावदी में मिलती है। मांडले जेल में लोकमान्य तिलक को रखा गया था, इसे म्यांमार की गंगा भी कहा जाता है। तो जो आपकी इरावदी नदी है इसे म्यांमार की गंगा कहते हैं। और मांडले जेल में याद रखना बाल गंगाधर तिलक को जेल में बंद किया गया था। कब? 1908 में बंद किया गया था और 1914 में जो है जेल से छोड़ा गया था। टोटल जो है ये छह वर्ष जो है यहाँ जेल में बिताया था और इसी जेल में रहते हुए इन्होंने गीता रहस्य नामक पुस्तक लिखी थी, जो है याद रखना ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो है पॉइंट है हिस्ट्री के पॉइंट व्यू से, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। तो इरावदी नदी जो है यह म्यांमार की गंगा कहलाती है, इसको बहुत अच्छे से देखना जो है। और ये जो है इसकी प्रमुख सहायक नदी कौन है? चिनबिद नदी है, ये इसको आपको याद रखना है। और चिनबिद नदी और याद रखना इरावदी नदी की घाटी में जो है कपास का उत्पादन किया जाता है और यहाँ चावल की खेती भी बड़े पैमाने पर की जाती है। इसके बाद है आपका चिनमिन नदी। तो चिनमिन नदी किसकी सहायक नदी है? तो याद रखना ये आपका इरावदी की सहायक नदी है, आपको ये याद रखना है। और इसके बारे में दो लाइन है, लिखा है कि यह जो है पश्चिमी जो है म्यांमार में बहने वाली नदी जो इरावती इरावती नदी की मुख्य सहायक नदी है और चिनबिद जो है कूलम श्रेणी से निकलती है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है कि चिनबिद किसकी सहायक नदी है, और तो ये इरावती की है, और ये कहाँ बहती है, तो ये म्यांमार में बहती है, म्यांमार के पश्चिमी क्षेत्र में बहती है। और एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि चिनबिद और इरावती इरावती नदी के डेल्टा में क्या, मतलब डेल्टा में के क्षेत्र में तो जो है क्या पैदा होता है, तो चावल और जूट की खेती होती है, लेकिन इसके जो है दोआब में जो खेती होती है वो होती है आपकी कपास की, और यहाँ पर अफीम का भी उत्पादन होता है और साथ में चावल का भी उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका मेकांग नदी। मेकांग नदी को एशिया का डेन्यूब नदी कहते हैं। ये भी कई देशों से होकर के बहती है और दक्षिण चीन सागर में जाकर के ये डेल्टा बनाती है। एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि मेकांग नदी का डेल्टा कहाँ बनाती है, तो याद रखना ये दक्षिण चीन सागर में डेल्टा बनाती है। और ये नदी जैसे डेन्यूब नदी यूरोप की है, कई देशों से होकर बहती है, वैसे जो है मेकांग नदी भी कई देशों की सीमा बनाते हुए और तब जाकर ये दक्षिण चीन सागर में गिरती है। तो यहाँ लिखा हुआ है पूर्वी तिब्बत के जो है तांग कुला श्रेणी से निकल करके चीन की यूनान प्रांत से बहती हुई या चीन या द हिंद चीन के लाओस और म्यांमार की सीमा बनाती है। तो पहली सीमा किसकी बनाती है, तो पहली सीमा बनाती है याद रखना लाओस और म्यांमार की, लाओस और थाईलैंड की सीमा बनाती है। कंबोडिया और दक्षिण वियतनाम की जो है बहते हुए दक्षिण चीन सागर में गिर जाती है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको अच्छे से याद रखना। यह हिंद चीन की सबसे लंबी नदी है और इसके डेल्टा में धान की खेती होती है और, और इसी नदी के तट पर कंबोडिया की राजधानी नोमपे स्थित है। तो याद रखना हिंद चीन किसे कहते हैं, तो हिंद चीन इसे कहा जाता है। याद रखना जो आपको ये पूरा प्रायद्वीप दिख रहा है इसी को हिंद चीन प्रायद्वीप कहते हैं। याद रखना यहाँ बहने वाली नदी प्रमुख कौन है, मेकांग नदी है, और मेकांग नदी को भारत का जो है एशिया का डेन्यूब कहा जाता है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो मेकांग नदी तिब्बत के पठार से निकलती है और दक्षिण चीन सागर में गिरती है। नेक्स्ट नदी है सालबिन। सालबिन नदी जो है आप ये देख सकते हैं, सालबिन नदी म्यांमार के बिल्कुल पूरब में बहती है और यह थाईलैंड की और जो है चाइना की और लाओस की सीमा बनाते हुए नदी मर्तबान की खाड़ी में गिरती है। यह बंगाल की खाड़ी है और यह मर्तबान की खाड़ी में यहाँ पर गिरती है। तो लिखा है चीन में जो है इसेनु चियांग तथा थाईलैंड में इसे माय नाम खोंग कहा जाता है। या पूर्वी तिब्बत के जो है तांगकुला सान से निकल करके चीन के जो है जेचुआन और यूनान प्रांतों से बहते हुए म्यांमार के सान राज्य से होती हुई थाईलैंड बर्मा सीमा के सहारे लगभग जो है 2419 किलोमीटर की लंबी एक सीमा बनाती हुई यह नदी जो है मर्तबान की खाड़ी में गिर जाती है। तो याद रखना म्यांमार से होते हुए यहाँ तीन नदियों को हमें पढ़ना है, चिनबिन नदी को पढ़ना है, इरावती को पढ़ना है और सालबिन नदी को पढ़ना है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण केंद्र है और यहाँ पर अफीम का उत्पादन भी किया जाता है। चावल की खेती यहाँ पर बड़े पैमाने पर होती है।
इसके बाद है अमू दरिया नदी। अमू दरिया नदी आप ये देख रहे हैं और यहाँ पे सर दरिया नदी ये है और ये अरल सागर है। अरल सागर कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान की सीमा पर है। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है और इस, इस सागर में दो नदियां गिरती हैं। पहली है अमू दरिया नदी। तो अमू दरिया नदी आप ये देख सकते हैं ये गिर रही है और यहाँ पर एक है सीर दरिया नदी। तो पहले हम अमू दरिया नदी के बारे में बात करें तो लिखा है यह नदी जो है मध्य एशिया में बहने वाली इस नदी की लंबाई 2541 किलोमीटर है। पामीर के पठार से निकलकर, कहाँ से निकलती है? तो ये पामीर के पठार से निकलकर अफगानिस्तान और तजाकिस्तान की सीमा बनाते हुए, ठीक है, यह किसकी सीमा बनाती है? तो यह अफगानिस्तान की सीमा ये बना रही है और तजाकिस्तान की सीमा बनाती हुई उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान की सीमा बनाती हुई यह अरल सागर में जो अपना जल गिराती है। तो अगर पूछा जाए अमू दरिया नदी किसकी सीमा बनाती है, तो ये उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान की सीमा बनाती है और अफगानिस्तान और तजाकिस्तान की सीमा बनाती है। आपको इसको अच्छे से याद रखना है। इससे निकलने, इससे निकाली गई कई नहरों द्वारा तुर्कमेनिस्तान के मरुस्थलीय भाग में सिंचाई भी की जाती है। और ये नदी कहाँ गिरती है? तो आपको याद रखना है कि पामीर के पठार से तो निकलती है, लेकिन ये गिरती है अरल सागर में। ये क्वेश्चन कई बार एग्जामों में आया हुआ है, इसलिए इसको बहुत अच्छे से याद करने की जरूरत है। फिर आपका है सीर दरिया नदी। तो आप ये देख सकते हैं, ये तो अमू दरिया मैंने आपको बता दिया, ये है आपका सीर दरिया नदी। ये भी कहाँ गिरती है? तो ये भी जो है अरल सागर में गिरती है। तो लिखा है ये तियनसान पर्वत से निकलती है। तियनसान पर्वत कहाँ है? तो तियनसान पर्वत याद रखना ये आपका चाइना में है। ये तियनसान पर्वत यहाँ चाइना में है, यहीं से निकलती है और उज्बेकिस्तान से बहती हुई ये सीर दरिया अपना जल अरल सागर में गिराती है। इसका अधिकतर जल नहरों द्वारा जाल बिछा करके जो है किजिमकुल मरुस्थल से सिंचाई के काम में लिया जाता है। तो यहाँ किजिमकुल मरुस्थल है और यहाँ पर सिंचाई की जाती है। तो इससे नहरें निकाली गई हैं। तो याद रखना अरल सागर में दो नदियां गिरती हैं, एक जो है आपका सीदरिया, एक है आपका अमुदरिया। अमुदरिया नदी कहाँ से निकलती है? पामीर के पठार से, और ये तियनसान से निकल करके और दोनों कहाँ गिरती हैं? तो जो है अरल सागर में गिरती हैं। और ये मध्य एशिया की प्रमुख नदी मानी जाती हैं। और किस किस देश से सीमा बनाती हैं, जिसको आप अच्छे से देखिएगा। यहाँ सबसे क्वेश्चन जब एग्जाम में आते हैं तो गलत हो जाते हैं, इसलिए इसको बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है। इसके बाद है आपका दजला या जो है टिग्रिस नदी। तो दजला फरात आपने सुना होगा कि प्राचीन काल में जो है दजला फरात नदी थी और उसी के बीच में मेसोपोटामिया का जो है मैदान था और यहीं पर सुमेरियन सभ्यता थी, ठीक है। तो ये नदी इराक में बहती है और आकर के ये फारस की खाड़ी में गिरती है। तो दजला को ही आज हम लोग टिग्रिस नदी कहते हैं, याद रखना। प्राचीन काल में इसका नाम दजला था, आज इसका नाम जो है टिग्रिस नदी है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। तो यहाँ लिखा है टिग्रिस नदी के बारे में, ये आपका तुर्की का क्षेत्र है। तो यहाँ लिखा है तुर्की के टारस पर्वत से, तुर्की के टारस पर्वत से जो है हजर झील से निकलकर सीरिया और इराक से हुए बहती हुई दजला नदी फारस की खाड़ी में अपना जल गिराती है। लिखा हुआ है अब यह सीरिया होते हुए अपना जल गिराती है। इराक के जो है मोसुल, बगदाद और बसरा नगर इसके तट पर स्थित हैं। फरात नदी इसकी मुख्य सहायक नदी है। ये मुख्य नदी कौन सी है? टाइग्रिस है, जिसे हम जो है दजला कहते हैं। और याद रखना इस नदी के किनारे तीन प्रमुख शहर हैं, मोसुल, बगदाद और बसरा। ये क्वेश्चन कई बार एग्जामों में आया हुआ है, तो इसको अच्छे से याद करने की जरूरत है। इसके बाद है आपका फरात नदी। फरात नदी भी कहाँ बहती है? तो ये आप देखा देखा ये भी इराक में बहते हुए फारस की खाड़ी में गिरती है। और ये किसकी सहायक नदी है? तो याद रखना ये जो है दजला की अर्थात टिग्रिस की सहायक नदी है। ठीक है, यहाँ लिखा है इराक की जो है यह मुख्य नदी तुर्की के पर्वतों से निकल सीरिया और इराक में बहती हुई दजला नदी में बसरा के निकट नगर जो है के पास संगम बनाती है। यहाँ बसरा शहर है और यहीं पर वो संगम बनाती है। दजला के साथ संगम बनाने के पश्चात इसका नाम जो है सत अल अरब पड़ जाता है। तो पूछा जाएगा सत अल अरब किस नदी का नाम है? तो दो नदियों का संगम से है। कौन कौन नदियां हैं? दजला और फरात, जिसे हम टाइग्रिस और यूफ्रेटस कहते हैं, उसी का जो है ये नाम है। ठीक है, यह अपना जल फारसी खाड़ी में गिराती है और सीरिया से लिए गए पेयजल और सिंचाई का मुख्य ये साधन होता है। तो सत अल अरब नदी ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये दजला फरात के मिलने से बनती है। और ये भी याद रखना फरात नदी को जो यूफ्रेटस नदी कहते हैं, आज इसको यूफ्रेटस कहते हैं और आज दजला को हम टाइग्रिस नदी कहते हैं। प्राचीन काल में से हम दजला फरात कहते थे और यहीं पर मेसोपोटामिया की सभ्यता स्थित थी। इसके बाद है आपका यांगसी नदी। यांगसी नदी याद रखना ये बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है और ये जो है पूरे एशिया की सबसे लंबी नदी है जो तिब्बत के पठार से निकलती है और दक्षिण वो पूर्वी चीन सागर में ये नदी गिरती है। प्रशांत महासागर में लिखा है यह चीन की सबसे लंबी और मुख्य और तिब्बत के पठार से निकलने वाली पूर्व की ओर बहने वाली प्रमुख नदी है जो प्रशांत महासागर में गिरती है और इसकी लंबाई तिरसठ सौ किलोमीटर है और इस नदी पर जो है गाजेज डैम बनाया गया है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण नदी है याद रखना। और ये नदी जो है यहाँ पर चावल की खेती बहुत ज़्यादा पैमाने पर की जाती है, आप इसको भी याद रखिएगा। इसके बाद है अमूर नदी। अमूर नदी याद रखना, एक तरफ है रसिया, एक तरफ है चाइना। तो रसिया और चाइना की सीमा को नदी बनाती है आमूर नदी बनाती है। तो आपको याद रखना, पूछा जाएगा आपसे कि आमूर नदी किसकी सीमा बनाती है, तो आपको बताना है रूस की और चीन की सीमा आमूर नदी बनाती है। तो लिखा है यहाँ पर कि तिब्बत के पठार से निकलने वाली सीका और अंगूर नदी के संगम से आमू नदी का उद्भव होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, एक तरफ लिखा है, देखो आप यहाँ देख सकते हैं सीका नदी है, एक तरफ जो है आंगूर नदी है। दोनों के नदी के मिलने से इसका नाम क्या पड़ जाता है, आमूर नदी पड़ जाता है। और आमूर नदी पूर्व की ओर बहती हुई चीन और रूस की सीमा बनाती है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि चीन और रूस की सीमा बनाने वाली नदी का नाम क्या है। इसकी कुल लंबाई 2824 किलोमीटर है। ठीक है, आगे लिखा है यह रूस के चीता, चीता एक शहर है, ठीक है, रूस में तो चीता, अखारोव और जो है कोम्सोमोल्स्क नगर इसके तट पर स्थित है। आमू नदी अपना जल ततारी की खाड़ी में गिराती है और चीन में इसे जो है लांगखी यांग के नाम से जाना जाता है। और ये भी याद रखना कि आमू नदी के को लेकर के रसिया और चीन के बीच में कुछ क्षेत्रों में विवाद भी है, तो आप इसको भी याद रखिएगा। इसके बाद है आपका एनेसी नदी। एनेसी नदी आप यहाँ देख सकते हैं, एनेसी नदी ये मंगोलिया के क्षेत्र से निकलती है, आपका जो है लेक जो है बैकाल से निकलती है और आकर के ये आर्कटिक महासागर में गिरती है। तो याद रखना आर्कटिक महासागर में गिरने से पहले ये जो है बहुत बड़ा दलदल बनाती है। यहाँ जितनी नदियाँ हैं अभी आगे हम बताएंगे, सब यहाँ दलदल बनाती हैं। दलदल क्यों बनाती हैं यहाँ पर? क्योंकि याद रखना आर्कटिक महासागर है आपका कहाँ पर, पोल पर, तो यहाँ बर्फ जम जाती है। तो जब नदी यहाँ से यहाँ पहुँचती है तो यहाँ बर्फ जमने की वजह से पूरा मुहाना जम जाता है और जब नदी आती है तो नदी आसपास के क्षेत्र में बाढ़ ला देती है, जिससे यहाँ दलदल बन जाता है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जामों में आ चुका है कि जो नदियाँ आर्कटिक महासागर में गिरती हैं, साइबेरिया से जाती हैं, वो अपने मुहाने पर दलदल क्यों बनाती हैं। तो आपको यही बताना होगा कि मुहाने पर जब बर्फ जम जाएगी तो पानी इधर उधर भागेगा, जिससे क्या होगा, वहाँ दलदल बन जाता है। तो एनेसी नदी ये रूस के साइबेरिया में बहती है। तो लिखा है यह मंगोलिया में के पर्वतों से निकल साइबेरिया के उत्तर में बहती हुई यह नदी अपना जल आर्कटिक महासागर में गिराती है और इसके किनारे जो है अंगारा जो है ये प्रमुख शहर स्थित है, याद रखना। और याद रखना इसकी प्रमुख सहायक नदी भी यही है अंगारा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको अच्छे से याद रखना। आप यहाँ देख सकते हैं अंगारा लिखा भी है, ठीक है। तो एनेसी नदी जो है आर्कटिक महासागर में गिरती है और गिरने से पहले ये जो है बहुत बड़ा जो है दलदल का निर्माण करती है। फिर आपका है जो है इट्रिस नदी। इट्रिस नदी आप देख सकते हैं ये अल्ताई पर्वत से निकल करके और ये भी जा करके कहाँ गिरती है, आर्कटिक महासागर में, और अपने मुहाने पर ये भी दलदल का निर्माण करती है और इसकी मुख्य सहायक नदी है ओब, ठीक है, इसकी ओब सहायक नदी है। और ये पूरा जो क्षेत्र है ये रूस का साइबेरिया का क्षेत्र है। लिखा है ये अल्ताई पर्वत से, देखिए आप यहाँ देख सकते हैं ये अल्ताई पर्वत से निकल करके ये जो है उत्तर की ओर बहते हुए जो है इट इज़ ओब नदी की सहायक नदी है। तो ये जाकर के किसमें मिल जाती है? ओब नदी की सहायक नदी हो जाती है। साइबेरिया का मुख्य नगर जो है ओमस्क इस नदी के तट पर अवस्थित है। यह नदी कम जनसंख्या के क्षेत्र से बहती है और कठोर सर्दी इसके बेसिन का आर्थिक विकास करने में एक रोधक का कार्य करती है। तो आप इसको याद रखना, ये भी नदी रूस के साइबेरिया में बहती है। फिर है आपका यूराल नदी। आप यहाँ देख सकते हैं यूराल नदी है और ये यूराल पर्वत से निकलती है और कैस्पियन सागर में गिरती है, जो रूस की प्रमुख नदी मानी जाती है। तो याद रखना यूराल पर्वत भी है और यूराल नदी भी है, ठीक है। यहाँ लिखा है या इस नदी का उद्गम यूराल पर्वत से होता है या रूस और कजाकिस्तान में बहते हुए कैस्पियन सागर में गिरती है और एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है। तो याद रखना एशिया और यूरोप की सीमा जो है यूराल नदी भी बनाती है और यूराल पर्वत भी बनाता है। तो यूराल पर्वत के जो पूरब वाला क्षेत्र है उसको हम साइबेरिया कहते हैं और जो इधर वाला क्षेत्र है वो रूस रसिया है, जो यूरोप यूरोप का पार्ट माना जाता है। तो याद रखना यूरोप के इस तरफ ये जो यूराल पर्वत है इसके इस तरफ वाला पार्ट एशिया और इस तरफ का पार्ट यूरोप माना जाता है। और पर्वत के साथ साथ ये यूराल नदी भी एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है। और यहाँ पे जब कैस्पियन सागर में गिरती है तो यहाँ इसके किनारे इसके डेल्टा में पेट्रोलियम का उत्पादन भी होता है यूराल नदी की, ठीक है। तो याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण नदी है, इसके बारे में अच्छे से याद रखना, यह कैस्पियन सागर में गिरती है। फिर है आपका ओब नदी। आप ये ओब नदी भी देख सकते हैं और जा करके कहाँ गिर रही है, आर्कटिक महासागर में। और ये भी अपने मुहाने पर दलदल का निर्माण करती है। ये भी रूस के साइबेरिया में बहती है। तो इसका उद्गम कहाँ होता है, अल्ताई पर्वत से होता है। ये देखिए अल्ताई पर्वत यहाँ लिखा भी है, ये लिखा है आपका, देख सकते हैं अल्ताई माउंटेन लिखा है। इस नदी के या रूस के पश्चिमी साइबेरियाई प्रदेश से बहते हुए ओब की खाड़ी में गिरती है और इटिस नदी इसकी प्रमुख सहायक नदी है। आप ये देख सकते हैं इटिस में इसमें आकर के मिल रही है। तो ओब बहुत महत्वपूर्ण नदी है, अल्ताई पर्वत से निकल के आर्कटिक महासागर में ओब की खाड़ी में गिरती है ये। और एक नदी है आपकी लीना। लीना नदी जो है ये भी याद रखना, ये भी रूस के साइबेरिया में बहती है। ये बैकाल झील से निकलती है और बैकाल झील विश्व की सबसे जो है गहरी स्वच्छ पानी की झील है और यहीं से नदी निकलती है लीना और जाकर के ये भी आर्कटिक महासागर में गिरती है और गिरने से पहले अपने जो है डेल्टा के पास ये दलदल का निर्माण करती है, क्योंकि डेल्टा पूरा बर्फ से ढक जाता है। तो यहाँ लिखा हुआ है रूस स्थित बैकाल झील से निकलने वाली लीना नदी उत्तर की ओर बहती हुई आर्कटिक महासागर में गिरती है या अपने मुहाने पर दलदल बनाती है। यह रूस की तीसरी सबसे लंबी नदी है। आप इसको भी याद रखना, ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो याद रखना ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि जो नदियां आर्कटिक महासागर में गिरती हैं वो अपना दलदल का निर्माण अपने मुहाने पर क्यों करती हैं, क्योंकि यहाँ मुहाने बर्फ जम जम जाएगा, इसीलिए पानी इधर उधर भागने लगता है और यहाँ जो पानी जमा हो जाता है और दलदल का निर्माण कर देता है। तो ये कुछ प्रमुख नदियां थी, मैंने बता दिया है। तो इसी तरह जो है लगातार हम आपको मैपिंग क्लास कराते रहेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.